सिद्धांत, नैतिकता, मूल्य, माननीय, ये सब सिर्फ कोरी बातें लग रही हैं जब दिल्ली की तस्वीरें आप देखते हैं। लेकिन आ, सवाल बहुत सारे हैं, सवालों से शुरुआत करते हैं। हमारे साथ कई खास मेहमान हैं। बीजेपी से आरपी सिंह सर हैं, स्पोक्स पर्सन हैं, आपका स्वागत है। प्रियंका कक्कड़ जी हैं, आम आदमी पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं, आपका स्वागत है। ओनिका मेहरोत्रा जी हैं, कांग्रेस पार्टी से, आपका स्वागत है। विनोद अग्निहोत्री जी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपका भी स्वागत है। आ, लेकिन प्रियंका जी, शुरुआत हम आपसे करते हैं। आ, देश की जनता जो है, जब वो दिल्ली की तरफ देख रही है और बीते दो दिनों से जो कुछ हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि जनता के साथ खिलवाड़ हो रहा है, मजाक चल रहा है और दिल्ली में जो कुछ मेयर चुनाव को लेकर हो रहा है वो शर्मसार करने वाला है। ये क्यों हो रहा है? क्यों सड़क से लेकर सदन तक हंगामा चल रहा है, खींचतान, मारपिटाई? क्यों जनता को कहना पड़ रहा है कि हमने तो पार्षद चुने थे, ये बाउंसर्स कहां से आ गए?
शुभांकर जी, सभी को नमस्ते। शुभांकर जी, सबसे पहले तो हमने जैसे ही हम चुनाव जीते, हमने शपथ की भी वेट नहीं की और दिल्ली का काम शुरू हो गया। आपने देखा होगा इंटरनेट पे भी रोज हम हर जगह सफाई अभियान चला रहे थे और वो हर जगह पोस्ट होता है। हमारे काम में कभी कोई कमी नहीं आई। शुभांकर जी, इसमें कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी और इलीगैलिटी की बात है, तो जरूरत है कि हर कोई इसके खिलाफ आवाज उठाए। ये मैं क्यों कहती हूँ, पहले तो कन्वेंशन अभी देखिए बीच में ना ये हंसते रहेंगे क्योंकि जब आप इनसे पूछने जाएंगे इनके पास रेटोरिक होगा और नेम कॉलिंग होगी, इनको कोई भी तर्क देना नहीं आता, तो इनको बोलिए दो मिनट चुप रहे। इसमें क्या होता है शुभांकर जी कि एक
अरे आपने कहा कि हमने काम शुरू कर दिया, यार कहाँ काम शुरू कर दिया आपने?
आरपी सिंह जी
काम शुरू कर दिया। मैं तो इससे इस बात पे हंस आपने कहा काम शुरू कर दिया,
बड़े हो गए आप, सीखेंगे आप।
मैंने टोका थोड़ा आपको जी बहन।
आज सबसे पहले तो शुभांकर जी देखिए,
अरे बहन, मैंने तो आपको ये सिर्फ आप, आपने कहा काम शुरू कर दिया, पूछा कहाँ काम शुरू हुआ, यही पूछा। इसी बात पे हंसी आ रही कि आपने काम शुरू कर दिया।
अब देखिए, सदन में जो कुछ हो रहा था सर वो हम डिबेट में नहीं करते। आप दोनों से मेरी गुजारिश है, आप दोनों मेरे माननीय हैं।
शपथ हुई नहीं और काम शुरू हो गया।
हमने सदन में तस्वीरें देखी सर लड़ाई झगड़े की, यहां थोड़ा कोशिश करते कि दंगल ना किया जाए, एमसीडी में दंगल चलने दीजिए।
नहीं, मैं तो कहा सर, सर मैंने सुबह मैंने तो कुछ कहा ही नहीं। आप देखो किस प्रकार मैंने बीच में टोका ही नहीं, मैंने तो टोका ही नहीं।
आरपीजी मैं आ रहा हूं आपके पास सर, मैं आ रहा हूं सर आपके पास, ठीक है, नहीं नहीं मैं आ रहा हूं सर, आप दोनों के पास मैं आ रहा हूं और हम चाहेंगे सर कि जो कुछ सदन में हमने दिखाया वो हम टीवी पर ना करें।
अब ये थोड़ा कि इनके चलते हंसने पर थोड़ा रोक हो जाएगी, हंसने पर थोड़ा रोक हो जाएगी कोई।
आप दोनों से मेरी गुजारिश है। प्रियंका जी, आ, आपकी पार्टी पर यह आरोप लग रहा है कि आप लोगों ने एज्यूम कर करके ये पूरा हंगामा खड़ा कर दिया, क्योंकि अब तक कहीं से यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि वो वोट करने जा ही रहे थे, सिर्फ मनोनीत हुए थे। अगर वो पहले शपथ ले रहे थे तो क्या हो जाता, क्योंकि सारे पार्षदों की शपथ के बाद ही वोटिंग होती है, ऐसा एक्सपर्ट्स बता रहे हैं जो नियम कायदे कानून जानते हैं। तो फिर इतना हंगामा क्यों, क्यों पोडियम पर चढ़कर धक्का मुक्की हंगामा? मैं दोनों को बात कर रहा हूं क्योंकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी, ऐसा लग रहा है कि दोनों ने लोकतांत्रिक मूल्यों की हत्या की है और यह जनता पूछ रही है कि क्यों हो रहा है, क्योंकि दिल्ली पर सभी की निगाहें होती हैं।
शुभांकर जी देखिए, पहले तो हमारे चार पार्षद हैं जो बहुत क्रिटिकली इंजर्ड हुए हैं, जो एलएनजेपी में एडमिटेड है, उनके अगेंस्ट, इनके बीजेपी के अगेंस्ट हम एफआईआर भी दाखिल करेंगे। एफआईआर नहीं होगी तो 156 3 में भी कोर्ट में भी जाएंगे प्राइवेट कंप्लेंट लेकर, पहली चीज। दूसरी चीज शुभांकर जी, कन्वेंशन के विपरीत इन्होंने सीनियर मोस्ट पीठा पीठासीन अधिकारी नहीं बनाया और कन्वेंशन छोड़िए, लॉ के विपरीत जाकर इन्होंने दस दस एल्डरमैन नियुक्त किए। मैं सेक्शन 243 आर आप कहेंगे तो पढ़ भी दूंगी। पहले इन्होंने वो 10 इलीगली नियुक्त किए और उसके बाद मंशा यही थी कि
इलीगल कैसे प्रियंका जी? क्या एलजी को एलजी को अधिकार नहीं है?
आप तो सुनिए शुभांकर जी,
नहीं नहीं, आप, आपने इलीगल शब्द का इस्तेमाल किया है। इलीगल को लेकर क्या तर्क है आपका? क्या एलजी को अधिकार नहीं है वो मनोनीत करने का? अगर नहीं है तो आप बता दीजिए, मैं एक्सपर्ट से भी समझने की कोशिश करूंगा।
बता देती हूं मैं 243 आर सेक्शन 2 की पहली लाइन पढ़ रही हूं। The legislator of a state may by law provide. Legislature of a state Delhi के केस में आम आदमी पार्टी की सरकार है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की सरकार है, और ये बात बहुत स्पष्टता से 2018 में कोर्ट ने भी कह दी है कि सिर्फ लॉ और लॉ, पुलिस और लैंड को लेकर बाकी सब अधिकार आम आदमी पार्टी के रहेंगे। आम आदमी पार्टी की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस के बिना कोई भी स्टेप एलजी नहीं ले सकते। अगर एलजी को कोई स्टेप किसी एक विषय में लेना भी है तो उनको प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट अप्रूवल चाहिए होगा, इसलिए ये इलीगैलिटी है, पहली चीज।
जी
दूसरी चीज शुभांकर जी, इनो जो एक एक जो पीठासीन अधिकारी है उनका काम इतना सा होता है कि वो देखे कि मेयर की अपॉइंटमेंट सही तरीके से हो जाए, उसके बाद डिप्यूटी मेयर और स्टैंडिंग कमेटी का जो चुनाव होगा वो भी मेयर करवाएगा, ना कि पीठासीन पीठासीन अधिकारी। उनका काम खत्म हो जाता है मेयर चुनाव के बाद। अब जब 10 एल्डरमैन के पास इस सेक्शन के तहत 243 आर में ही लिखा है, provided that the persons referred in para 1 shall not have the right to vote in the meetings of the municipality. जब इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में साफ-साफ लिखा है, डीएमसी एक्ट में साफ-साफ लिखा है, एक टीम की जजमेंट है जो।
ठीक है प्रियंका जी, मैं मैं इस सवाल का जवाब आरपी सिंह जी से लूंगा, लेकिन एक सवाल मेरे पास आपके लिए और है। अगर ये बातें रखनी थी तो क्या तरीका वही था जो कल देखने को मिला? क्योंकि वो पार्षद थे, बाउंसर नहीं थे। क्या पोडियम पर चढ़ना, धक्का मुक्की करना, वो हिलाना, जो तस्वीरें आई है, मैं बीजेपी से उनके सवाल पूछूंगा जो बीजेपी के पार्षदों ने किया, लेकिन मेरा सवाल उन आम आदमी पार्टी के पार्षदों को लेकर है जिसकी तस्वीरें लगातार हमने दिखाई। क्या यही मूल्य है? क्या यही राजनीतिक परंपरा है? क्या यही नैतिकता है? अगर विरोध करने का जरिया है तो क्या सिर्फ यही बचा था?
शुभांकर जी, हम तो वेल में पीसफुली ये बोले कि आप अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी ना अपनाइए। इनके लोगों ने इनफैक्ट मोमेंटो उठा उठा के मारे और लोगों ने अपने आप को बचाव।
नहीं, उनका सवाल प्रियंका जी मैं उनसे पूछूंगा, लेकिन अगर ये पीसफुल था तो जब हंगामा होगा तो उसकी कल्पना भी हम नहीं कर सकते, ये मैं कह सकता हूं।